हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब लोग एकदम मस्त होंगे दोस्तों। तो स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition Classes 2019 में। तो दोस्तों फिर से आप लोगों को फिर से मैं एक शुभकामना देना चाहूँगा गोवर्धन की, गोवर्धन पूजा की। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, आप सभी को गोवर्धन पूजा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो दोस्तों आने वाले टाइम में एक, एक दो दिन में वह छठ पूजा आ रहा है और भाई दूज आने वाला है। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ और ऐसे ही अपने प्यार बांटते रहिएगा फैमिली में और सेलिब्रेट हर एक फेस्टिवल को एंजॉय के साथ सेलिब्रेट कीजिएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हम टॉपिक। तो दोस्तों आज का टॉपिक हमारा रहने वाला है oxime. ऑक्सिन नहीं दोस्तों, oxime है, O X I M E, auxin नहीं, A U X I N नहीं है। ऑक्सिन या हार्मोन्स होता है, प्लांट हार्मोन है। ओके, तो इस ओके तो oxime kya hota h दोस्तों? दोस्तों एक्चुअली oxime kya hota h, एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होता है जो किससे बिलोंग करता है, एग्जिम से, किससे, इमीन से, सॉरी। oxime kya hota h, ये भी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। क्या है, ये भी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। लास्ट क्लास में जैसे हमने साइनोहाइड्रिन पर डिस्कस किया था तो उसी तरीके से आज oxime है। तो oxime क्या होगा, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो किस में बिलोंग करता है, belongs to the, belongs to imines, I M I N E, amines नहीं है दोस्तों, A M I N E अलग होता है, I M I N E अलग होता है। इमीन्स, इमीन्स बोलता है इसको, इमीन्स बोलते हैं, जो किससे बिलोंग करता है, इमीन से। ओके, किससे बिलोंग करता है, इमीन से। और जिसको and the general formula, and the general formula is, general formula इसके लिए क्या होता है, R R dash C N O H. क्या होगा दोस्तों, इसका ये फॉर्मूला होता है, C N O H formula इसका होता है। क्या, R R dash C N O H इसका फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला है दोस्तों, किसका, किसका है, oxime का फॉर्मूला है। तो हम बात करेंगे कि एक्चुअली क्या है ये oxime kya hota h, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। क्या है ये, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। और किसकी क्लास का है, किसकी क्लास का है, नाइट्रोजन क्लास का है, nitrogen containing the organic compound. सुन लो भाई इसमें कि oxime एक्चुअली में क्या है, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, organic compound of class of, of class nitrogen containing, nitrogen containing, nitrogen containing organic compounds, organic compounds which and usually, and usually, and usually formed by, formed by, and usually formed by hydroxyl amine, hydroxyl amine and किसके, ध्यान रखना दोस्तों इसमें भी सेम वही है। हमने कहा गया कि oxime एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो किससे बिलोंग करता है, इमीन से, इमीन से बिलोंग करता है। And the general formula R R dash C N O H होता है। अब हमने कहा इमीन्स क्या होता है, इमीन्स क्या बवाल आ गया, एमाइंस तो पढ़ा था एन एच टू ग्रुप, इमीन्स क्या होता है, इमीन्स दोस्तों सी एन ग्रुप होगा। क्या होगा, सी एन ग्रुप। अब कहेंगे भाई सी एन ग्रुप तो साइनो ग्रुप है, नाइट्राइल ग्रुप है। सुनो, अब सी में अगर ट्रिपल बॉन्ड एन होगा तो इसका नाम जरूर ही नाइट्राइल होगा, या हम साइनो ग्रुप बोलेंगे इसको। ध्यान रखो इसमें एक एक चीज, सी और एन के बीच में अगर ट्रिपल बॉन्ड होता है तो वो नाइट्राइल या साइनो ग्रुप होगा। अगर सी के बीच में डबल बॉन्ड होगा, एन यानी कि एन सी के साथ डबल बॉन्ड से जुड़ा होता है, तो ये ग्रुप क्या होता है, क्या होगा, क्या होता है, इमीन्स होता है दोस्तों। क्या होता है, I M I N E C, imines. ध्यान रखना बिल्कुल एक एक चीज। तो ये oxime क्या होगा कि ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, किसके क्लास का, class of compound of class nitrogen containing organic compounds, जिसमें नाइट्रोजन तो होता है और ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ क्या होता है, दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ जुड़ा हुआ होता है। कौन, पहले देखो नाइट्रोजन और दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड आपस में जुड़े होते हैं, ठीक है। डबल बॉन्डेड कार्बन से, डबल बॉन्डेड होता है कार्बन और नाइट्रोजन अगर आपस में जुड़े होंगे तो वो किससे होगा, डबल बॉन्डेड कार्बन होगा। और बनते कैसे हैं ये, हाइड्रोक्सिल अमाइन से बनते हैं। एक तो हाइड्रोक्सिल अमाइन और दूसरा क्या, एल्डिहाइड भी हो सकता है, ग्लूकोज सॉरी एल्डिहाइड भी हो सकता है और कीटोन भी हो सकता है और क्या हो भी हो सकता है, क्विनोन भी हो सकता है, क्विनोन भी हो सकता है। ध्यान रखो दोस्तों, एल्डिहाइड या हाइड्रोक्सिल अमाइन से भी बन जाता है, कीटोन हाइड्रोक्सिल अमाइन से भी बन जाता है, क्विनो, क्विनोन या हाइड्रोक्सिल अमाइन से भी बन जाता है। क्लियर हुआ? हाँ। दूसरी बात, इसका यूज कहाँ होता है, it is used in the antidotes, antidotes of the nerve, of the nerve, nerve poisoning, nerve agent लिख दो, nerve agent poisoning, nerve agent poisoning, माना किसी ने जहर खा लिया, पॉइजन खा लिया, उसके क्या होता है पूरी बॉडी में नर्व को डैमेज करने लगता है। तो उसके पता लगाने के लिए कि कौन सा जहर खाया, किस कौन सा इन्हें पॉइजन खाया है, उस चीज़ का पता लगाने के लिए, उस पता लगा के और उसका ही जब पता लग जाता है तो एंटीडोट्स दिया जाता है। किसका? oxime का। तो उससे oxime चढ़ाया जाता है ताकि उसका वो जो खाया है उसका असर कम हो जाए और वो बच जाता है। ओके, तो यही एंटीडोट्स होता है। एंटीडोट्स का मतलब है जो किसी भी जहर के खिलाफ काम करता है। डॉट जो दी गई उसने खा लिया, अब उसको ख़त्म करने के लिए एंटीडोट का यूज़ करना करते हैं। और ये एंटीडोट क्या होता है? oxime होता है। क्लियर? oxime फिर से समझ लो इसको कि ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो इमीन से बिलोंग करता है और जिसका general formula R R dash C N O H होता है। अगर हम इसको और सही तरीके लिखें तो C double bond N O H करके, ओके, ये होता है। oxime एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। ये कौन सी किस क्लास का होता है? नाइट्रोजन कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड, जिसमें नाइट्रोजन ऑर्गेनिक कंपाउंड जुड़े होते हैं आपस में, डबल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, मैंने बताया यहाँ पर। एंड और किस किस से बने होंगे, ये बनते किससे हैं? हाइड्रोक्सिलामाइन और एल्डिहाइड से, या हाइड्रोक्सिलामाइन या कीटोन से, या हाइड्रोक्सिलामाइन या क्विनोन से, इन तीनों में से कोई एक हो सकता है। हाइड्रोक्सिलामाइन के साथ रिएक्ट करके oxime बना लेता है। इसका यूज होता है एंटीडोट की तरह। Okay, antidote of the nerve agent poisoning में इसका यूज किया जाता है। बात आती है रिएक्शन की, तो चाहो तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि एक एक चीज़ दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल ज़बरदस्त होकर पढ़ना, बिल्कुल मस्त होकर पढ़ना है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अब बोर्ड में बिल्कुल भी टाइम नहीं रहा, हमारे सर पर बोर्ड बैठा हुआ है। ओके, हाँ, बात करेंगे दोस्तों इसकी रिएक्शन की। आई होप कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, नहीं तो वीडियो को पॉज करके भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। ओके, हाँ, ओके दोस्तों रिएक्शन की बात आती है, रिएक्शन कैसे होगी देखेंगे। हमारा CO लेते हैं, हाइड्रोक्सिलामाइन अभी हमने कहा था N H two O H होता है। इसकी रिएक्शन जब हम करेंगे तो दोस्तों इसमें C double bond N and O H आ जाएगा और साथ में क्या निकल जाता है, वाटर निकल जाता है। ये ध्यान रखिएगा, पहले नहीं होता था साइनोहाइड्रिन में ओ ये सारा ग्रुप जुड़ जाता था, <coughs> सारा ग्रुप जुड़ जाता था, बट इसके अंदर क्या होता है, वाटर निकल जाता है। देखेंगे एच टू ओ निकाल दो, क्या निकालो जी, एच टू ओ निकाल दो, ठीक है। एच टू ओ जब निकल गया, ये वाला पूरा पार्ट निकल गया, तो क्या बचा इधर, एन एच बचा। तो सी के साथ एन जुड़ गया, सी के साथ एन जुड़ गया डबल बॉन्ड से, और ओ और एच ये यहाँ पर आ गया, तो यही हमारा क्या आ जाता है, oxime आ जाता है दोस्तों। क्या हो जाएगा, oxime आ जाएगा। और यही रिएक्शन हमारी ये किससे रिलेटेड होती है, oxime से रिलेटेड होती है। ओके, लिख देंगे यहाँ पर प्रिपरेशन ऑफ Preparation of oxime, oxime बनाने की प्रिपरेशन है, ठीक है। यहाँ पर कीटोन ग्रुप लिया गया है, कीटोन की रिएक्शन हाइड्रोक्सिल अमाइन, हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ किया गया है और हमारा oxime बनके तैयार हो गया है। आई होप कि दोस्तों आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। दोस्तों अगली क्लास में अगले अगली चीज़ें हम लेके आएंगे और आज के लिए बस हमारा इतना ही टॉपिक था। चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ, तो बने रहिएगा हमारे साथ। और हमारे जिसने अभी तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन से हमारा उत्साह बढ़ता है दोस्तों। ओके, तो दोस्तों इस दिवाली गिफ्ट आप हमें ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि एक टीचर के लिए एक गिफ्ट मैं यही मांगता हूँ, सिर्फ हमारे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। अपने दोस्तों को भी बताइए अगर समझ में आपको अच्छे से आता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।